नमस्कार दोस्तों टेक्नोटिक वीपेन चैनल में आप सबका तही दिल से स्वागत है दोस्तों जब भी हम फेस्बुक चलाते हैं मोबाइल का ज्यादा डाटा फेस्बुक चलाते वक्त खर्च हो जाता है जिसके जरिये हमारा नेट भी खतम हो जाता है दोस्तों मैं आपको फेस्बुक के एक सेटिंग बताऊंगा जिसके करने से आपका फेस्बुक का ज्यादा डाटा बचत हो जाएगा आप ज्यादा समय तक दिन भर फेस्बुक चला सकते हैं दोस्तों अगर आप चैनल पे ने हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं मोब चैनल स्क्रेन पर दोस्तों जर्याल स्क्रेंगे दोस्तों मोबाइल पर आकर फीसबुक अपलिकेशन ऊपन कर लेते हैं दोस्तों आन में करना है बॉत्सरी अच्छी औरत में लिखनी दिम alma डिऊसरे के निचे जहां पर सेटिंग्स लिखा है हमको सेटिंग्स में क्लिक कर लेना है दोस्तों यहां पर हमको सेटिंग्स में क्लिक कर लेना है दोस्तों मीडिया में क्लिक करने के बाद हमारे समने एक नया पेज विजिवल हो रहा है मीडिया का यहां पे दोस्तों दिखिए फास्ट टॉप में लिखा है वीडियो क्वालिटी दोस्तो जहां पर optimize लिखा है उसका नीचे adjust video to network condition उसका site में tick mark है दोस्तो इसका आर्थ है यह by default है दोस्तो इसका आर्थ है जब आपका mobile में network condition ठीक रहेगा तब आप Facebook जब चलाएंगे तब आपका Facebook का video clarity में कोई कमी नहीं रहेगा best quality में video play होगा जब आपका mobile में network condition ठीक नहीं रहेगा तब आप जो Facebook में कोई video play करते हैं तब थोड़ा blog जैसा और quality में थोड़ा कम आएगा दोस्तो जहां पर data save लिखा है हमको यहां पर right side में tick mark में click कर देना है क्योंकि हमको data save करना है Facebook चलाएंगे यहां पर data saver के नीचे mention है used to 40% less data by reducing video quality दोस्तो जब इसमें tick mark में आप click कर देंगे जब आप Facebook में कोई video play करेंगे आपका Facebook का data कम खर्च होगा दोस्तो यहां पर जहां पर लिखा है autoplay autoplay के नीचे यहां पर mention है on mobile data and wifi दोस्तो जब आप Facebook में कोई video play करेंगे तो ओ mobile data और wifi में भी play हो जाएगा जब आप on wifi only रखेंगे select करके तब यह wifi में only play होगा और mobile data में play नहीं होगा अन wifi के नीचे जहां पर neighbor autoplay video हमको वहां पर tick mark लगा देना है क्योंकि neighbor autoplay video means जब आप Facebook में कोई video देखते हैं या scroll करते हैं तब बहुत सारा वीडियो क्या होता है play हो जाता है automatic तो उससे क्या होता है आपका data on necessary खर्च हो जाता है आप इससे बच सकते हैं आप यहां से tick mark में क्लिक कर देंगे neighbor autoplay video right set में tick mark में क्लिक कर देंगे देन data set में क्लिक कर देंगे दोस्तों यह दो setting आपको कर देना चाहिए इसके जरिए आपका Facebook चला देवक 50% से कम भी data पचत होगा दोस्तों अगर आपको यह video informative लगा तो please video को like कीजिए और channel को subscribe कर लिजिए तो मिलते हैं अगले video में thank you so much